नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। DD News देख रहे हैं आप और DD News के मॉर्निंग प्राइम टाइम Naya Savera को लेकर हाजिर हूं मैं कृतिका। अगले एक घंटे में हम जानेंगे देश दुनिया से जुड़ी तमाम छोटी और बड़ी खबरें, जिसमें मुख्य तौर पर अगर देखा जाए तो बात होगी जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनावों को लेकर, जहां अठारह सितंबर को पहले चरण का मतदान होना है। और इसी इन्हीं चुनावों को लेकर के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज से राज्य के दौरे पर रहेंगे और वहां पर संकल्प पत्र भी भारतीय जनता पार्टी का जारी करेंगे। इस संकल्प पत्र में क्या कुछ खास बातें होंगी, क्या कुछ इसमें ध्यान रखा जाएगा, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही इस पर खबर पर पूरे दिन हम लगातार बने भी रहेंगे। लेकिन साथ ही अगर जम्मू कश्मीर की जब हम बात कर रहे हैं तो इस बार का विधानसभा चुनाव अपने आप में बेहद ही खास है। दस साल बाद ये विधानसभा चुनाव हो रहा है और अगर देखा जाए तो धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद पहली बार विधानसभा चुनाव अपने आप में बेहद ही खास और इसके अपने मायने भी हैं। क्या कुछ खास रहेगा इस बार के इन चुनावों में, उस पर करेंगे चर्चा अगले एक घंटे में। और इस अगले एक घंटे में मेरे साथ स्टूडियो में रहेंगी मेरी सहयोगी भावना। भावना, सुप्रभात।
सुप्रभात कृतिका, Naya Savera के सभी दर्शकों को भी सुप्रभात। और जिस तरीके से कृतिका ने बताया कि अब बात होगी जनादेश की, जिसमें जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव और हरियाणा विधानसभा चुनावों पर हमारी नजर रहने वाली है। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि Kolkata आरजीकर मेडिकल कॉलेज में ED ने सुबह सुबह छह जगहों पर छापामारी की है और जिसमें डॉक्टर संदीप घोष और उसके करीबियों पर के वहां छापेमारी की गई है। बताएंगे आपको कि ED क्यों एक्शन मोड पे है और इसके साथ साथ सीबीआई भी अलग से रेप और मर्डर मामले में जांच कर रही है। इसके अलावा Kolkata आरजीकर मेडिकल कॉलेज से जुड़े मामले की बात करें और ममता बनर्जी ने जिस तरीके से बीते दिनों अपराजिता विधेयक पास किया है, उसके बाद राज्यपाल ने ममता बनर्जी सरकार पर फटकार लगाई है। बताएंगे आपको क्यों, क्योंकि तकनीकी रिपोर्ट ना भेजने पर राज्यपाल सख्त नजर आ रहे हैं। इसके अलावा बात होगी मौसम से जुड़ी जानकारी पर। आपको बताएंगे कि गुजरात में बीते दिनों से लगातार बारिश जारी है, आगे मौसम विभाग ने क्या अलर्ट जारी किया है। इसके साथ साथ खेल की खबरों की बात करें तो पेरिस पैरालंपिक में भारत का शानदार प्रदर्शन जारी है। शुरुआत करते हैं Naya Savera की सुबह की सुर्खियों के साथ।
जम्मू कश्मीर में चुनावी सरगर्मियां तेज, अमित शाह राज्य के दौरे पर, पार्टी का संकल्प पत्र करेंगे जारी। पार्टी ने दूसरे चरण के लिए स्टार प्रचारकों की सूची की जारी।
आरजीकर मेडिकल करप्शन मामले में ED की बड़ी कार्रवाई, पूर्व प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष और उनके करीबियों के ठिकानों पर रेड। Kolkata और उसके आसपास करीब छह जगहों पर ED की छापेमारी जारी।
पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने की बलात्कार रोधी विधेयक के साथ तकनीकी रिपोर्ट न भेजने पर मुख्यमंत्री की आलोचना, साथ ही कर्मियों को छिपाने के लिए लोगों को गुमराह करने को लेकर लगाई फटकार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जल संचय जन भागीदारी पहल के शुभारंभ पर आयोजित कार्यक्रम को करेंगे संबोधित। इस पहल का लक्ष्य पूरे गुजरात में लगभग चौबीस हजार आठ सौ वर्षा जल संचयन संरचनाओं का निर्माण करना।
मौसम की खबरों में देश के कई राज्यों में भारी बारिश को लेकर चेतावनी जारी। उत्तराखंड, पूर्वी राजस्थान में ऑरेंज और गुजरात में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट, लोगों को सतर्क रहने की सलाह।
खेल की खबरों में पेरिस पैरालंपिक में आज पैरा एथलेटिक्स और पैरा पावर लिफ्टिंग में दिखेगा भारत का दमखम। कपिल परमार ने कल पैरा जूडो में दिलाया कांस्य पदक। भारत ने अब तक पच्चीस पदक जीते।
और पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने रचा इतिहास, शीर्ष स्तर पर नौ सौ गोल करने वाले बने विश्व के पहले फुटबॉलर। क्रोएशिया के खिलाफ नेशंस लीग में किया करियर का नौ सौवां गोल।
और इन सभी बड़ी हेडलाइंस के बाद अब खबरें विस्तार से। Naya Savera की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जम्मू कश्मीर और हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनाव से जुड़ी खबरों की जनादेश में।
और चलिए जनादेश में सबसे पहले बात जम्मू कश्मीर की करेंगे, जहां चुनावी सरगर्मियां इस वक्त तेज हो चुकी हैं। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज से राज्य के दौरे पर रहेंगे।
अमित शाह अपने दौरे की शुरुआत चुनाव अभियान के साथ करेंगे और पार्टी का संकल्प पत्र जारी करेंगे। बाद में शाम को वह पार्टी नेताओं के साथ बैठक की अध्यक्षता करेंगे और पार्टी कार्यकर्ताओं के प्रतिनिधिमंडल से मिलेंगे।
वहीं शनिवार को अमित शाह का एक रैली को भी संबोधित करने का कार्यक्रम है। गौरतलब है कि जम्मू से अमित शाह के अभियान को शुरुआत का उद्देश्य क्षेत्र के लोगों को उनके कल्याण और विकास के लिए भाजपा की प्रतिबद्धता के बारे में भी आश्वस्त करना है। वहीं राज्य में तीन चरणों में विधानसभा के चुनाव होने हैं। पहले चरण के लिए अठारह सितंबर को मतदान होगा।
बीजेपी ने जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए स्टार प्रचारकों की सूची भी जारी कर दी है। इस सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री जे पी नड्डा, अमित शाह, राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा समेत कई नेताओं के नाम शामिल हैं।
और वहीं आज जम्मू कश्मीर में दूसरे चरण की छब्बीस विधानसभा सीटों के नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। आपको बता दें कि दूसरे चरण की छब्बीस विधानसभा सीटों पर नामांकन दाखिल करने का कल आखिरी दिन था। विधानसभा चुनाव के तीसरे चरण के लिए अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया बारह सितंबर तक चलेगी और साथ ही तेरह सितंबर को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी और सत्रह सितंबर तक नाम वापस लिए जा सकेंगे।
तो जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनावों का पहला चरण अठारह सितंबर को है। वहीं अगर दूसरे चरण की बात की जाए तो आज नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। कल जो था नामांकन पत्र भरने का आखिरी दिन था। आपको बता दें कि आज गृह मंत्री अमित शाह जम्मू का दौरा करेंगे। दो दिवसीय दौरे पर वो जा रहे हैं, जहां संकल्प पत्र भाजपा का घोषणा पत्र जो है वो जारी किया जा सकता है।
तो बिल्कुल देखना होगा कि इस बार इस घोषणा पत्र में क्या कुछ खास रहेगा, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किन किन चीजों को इसमें शामिल किया जाता है। लेकिन साथ ही अगर देखा जाए तो इस बार का जो विधानसभा चुनाव है जम्मू कश्मीर का, वो अपने आप में बेहद ही खास है और कई मायने हैं इसके, क्योंकि दस सालों में ये चुनाव हो रहा है और साथ ही धारा तीन सौ सत्तर, दो हज़ार उन्नीस में धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद में ये पहला विधानसभा चुनाव और इसीलिए अपने आप में काफी खास इस बार का ये जम्मू कश्मीर का विधानसभा चुनाव है और इसको लेकर सरगर्मियां काफी तेज हो चुकी है, क्योंकि अब जो तमाम राजनीतिक पार्टियां हैं वो लगातार अब अपने संकल्प पत्र जारी कर रही हैं।
बिल्कुल, हमारे संवाददाता भी जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के साथ। जम्मू से जुड़ रहे हैं धीरज कुमार, वहीं श्रीनगर से ऋषि कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। धीरज, मैं सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी, ताज़ा अपडेट लेना चाहूंगी। आज गृह मंत्री अमित शाह दो दिवसीय दौरे पर आ रहे हैं, भाजपा का घोषणा पत्र जारी हो सकता है। इससे पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस का घोषणा पत्र पहले ही जारी हो चुका है, पी डी पी का भी हो चुका है। अगर भाजपा के घोषणा पत्र की बात की जाए धीरज, तो किन किन बातों का ध्यान रखा जा सकता है, क्योंकि आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटने के बाद विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। हमने देखा है कि कैसे जमहूरियत लौटी है और उसके साथ साथ विकास की बयार भी बही है जम्मू में।
बिल्कुल आपने सही कहा। अगर हम विकास की बयार की बात कर लेंगे तो धारा जो तीन सौ सत्तर हटने के बाद जिस तरीके से जो पूरे जम्मू के क्षेत्र में जो शांति का माहौल हुआ है और इस शांति के माहौल में और दस साल के बाद जबकि यहाँ पे चुनाव हो रहा है तो यहाँ के युवाओं के, यहाँ के जो महिलाओं के और यहाँ के जो बुजुर्ग हैं उनके मन में मन में एक खुशी है चुनाव को लेकर। और हमने कई जगह का दौरा किया, कई यात्राएँ इस दौरान हमने खबर बनाने के दौरान की और वहां जाकर हमने देखा कि किस तरीके से लोगों में इस बार के मतदान को लेकर उत्साह है।
अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटने के बाद जिस तरीके से शांति का माहौल हुआ है और जिस तरीके से बाजारों में चहल पहल देखने को मिल रहा है, लोग देर शाम तक, देर रात तक घूमते हैं, जैसा कि हमने जम्मू में देखा और जैसा कि हमने कल जबकि एक खबर करने के लिए मैं कटरा माता वैष्णो देवी विधानसभा क्षेत्र में गया था, तो जिस तरीके से वहाँ श्रद्धालुओं की भीड़ बढ़ी है, जिस तरीके से जो लोगों की आवाजाही बढ़ी है और जिस तरीके से आपने विकास की बात कही, तो विकास के क्रम में हमने यहाँ स्मार्ट सिटी के बारे में कल ही एक खबर बनाई थी कि कैसे स्मार्ट सिटी के जरिए जो जम्मू जो का जो क्षेत्र है, जम्मू के क्षेत्र में विकास किया गया है, किस तरीके से यहाँ रिवर फ्रंट का निर्माण किया जा रहा है, जो बुनियादी ढांचे को कैसे विकसित किया जा रहा है।
जी जी
यहाँ का जो प्रसिद्ध जम्मू के बारे में कहा जाता है ये मंदिरों का शहर है, तो यहाँ का जो रघुनाथ टेम्पल है, रघुनाथ टेम्पल के आसपास के इलाकों के उसके स्ट्रीट को किस तरीके से डेवलप किया गया है और जो जो तावी जो नद, जो तवी नदी है, यहाँ की जो प्रमुख नदी है जम्मू, तो उसके रिवर फ्रंट पे किश्तियाँ चलाने की बात हो रही है ताकि जो सैलानियों को, देश विदेश के सैलानियों को यहाँ तक लुभाया जाए।
जी
तो विकास के बहुत ढेरों सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिसको कि यहाँ पूरा किया गया है। हमने यूनिवर्सिटी का दौरा किया तो वहाँ के वहाँ युवाओं ने जो उसको जो पांच मेडिकल कॉलेज मिले हैं इस राज्य को, चाहे आई I am की बात हो, जम्मू को आई I am मिला है, मेडिकल कॉलेज मिला है, इसके अलावा आई I T मिला है। तो विकास के ढेरों से ढेरों जो प्रोजेक्ट हैं वो जम्मू कश्मीर आए हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। <clears throat> जहां तक आज गृह मंत्री के दौरे का सवाल है, आज जम्मू कश्मीर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है। केंद्रीय गृह मंत्री यहां पहुंच रहे हैं और केंद्रीय गृह मंत्री यहां आने के बाद सबसे पहले जो पार्टी का जो संकल्प पत्र है उस संकल्प पत्र को वो जारी करेंगे। अब संकल्प पत्र में विशेष क्या है ये तो देखने वाली बात होगी, लेकिन इतना जरूर कहा जा रहा है कि किस तरीके से घाटी में जो अमन का जो माहौल है, जो शांति का जो माहौल है, वो माहौल कैसे कायम रहे, हो सकता है गृह मंत्री उसके लिए घोषणा करें।
जी
जो कश्मीरी पंडितों का जो मसला है, जो कि जिनको कि विस्थापन का दर्द झेलना पड़ा, तो कश्मीरी मसलों पर भी हो सकता है कि बहुत बड़ी घोषणा केंद्रीय गृह मंत्री यहाँ पे कर सकते हैं।
बिल्कुल
यहाँ यहाँ जो जो बकरवाल जो कम्युनिटी है, जिनको कि एक तरीके से अपनी तरफ खींचने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी की तरफ से हुई है, या पहाड़ियों में रहने वाले जो लोग हैं उनका जो आरक्षण का मसला है, हो सकता है कि उसके बारे में भी केंद्रीय गृह मंत्री कुछ बोल सकते हैं या उस घोषणा पत्र में उनके विकास के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए घोषणाएं कर सकते हैं।
जी
और जो सबसे बड़ा मसला है, जो यहाँ जम्मू की अगर हम बात करें तो दो दस साल के बाद यहाँ चुनाव हो रहे हैं, तो बहुत सा ऐसा समाज है, बहुत सा ऐसा कम्युनिटी है जिसको कि पहली बार वोटिंग का राइट मिला है, जिसमें एक वाल्मीकि समाज भी वाल्मीकि समाज भी है।
बिल्कुल।
जी।
वाल्मीकि समाज को अभी तक जम्मू के चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में वोटिंग करने का अधिकार नहीं मिला था, चाहे पाकिस्तान से जो पाकिस्तान के जो रिफ्यूजी हैं उनको भी ये अधिकार मिला है, गोरखा कम्युनिटी के लोग हैं उनको भी अधिकार मिला है, और जो सबसे बड़ी बात आधी आबादी को संपत्ति का अधिकार जो पहली बार मिला है।
जी
तो इस बार का जो चुनाव है काफ़ी मायने में महत्वपूर्ण है। कई लोगों को जो एक राइट है, अधिकार जो है, चाहे वोट देने का अधिकार, वो अधिकार मिला है।
जी
तो इस लिहाज से कहा जा सकता है कि आज के घोषणा पत्र में केंद्रीय गृह मंत्री कई बातों का जिक्र कर सकते हैं और कई चीजों पर मुहर भी लगा सकते हैं।
बिल्कुल
जी।
जी
बिल्कुल धीरज, आपके पास वापस आएंगे। इस वक्त ऋषि भी हमारे साथ लगातार बने हुए, ऋषि इस वक्त मौजूद है श्रीनगर में। ऋषि, अगर बात की जाए श्रीनगर की तो वहां की आवाम क्या कुछ कह रही है, क्या कुछ अहम मुद्दे हैं वहां की आवाम के?
देखिए, जहाँ तक श्रीनगर और जम्मू दोनों के मुद्दे बात करें तो अहम तौर पर देखा जाए तो मुद्दे तो वही हैं जो पूरे राज्य के हैं, लेकिन कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो जम्मू और कश्मीर में, यानी कि जम्मू के इलाके में उनके मायने बदल जाते हैं और श्रीनगर या कश्मीर के इलाके में उसके मायने बदल जाते हैं।
जी
जैसे कि एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो कि आरक्षण से संबंधित है और उसको लेकर जो पहाड़ी समुदाय है उसको जो आरक्षण मिला है एक संविधान संशोधन के जरिए, इसके अगर राजनीतिक नफा नुकसान को अगर हम देखें तो दोनों राजनीतिक जो गुट हैं, खासतौर से कांग्रेस और एन सी गठबंधन है, दूसरी तरफ बी जे पी है, तो बी जे पी इस मुद्दे को पूरी तरीके से अपने पक्ष में बता रही है और कह रही है कि इस आरक्षण को वो हर हालत में, हर सूरत में बचाए रखना चाहेगी, क्योंकि उन्हीं की रिज्म में ये आरक्षण दिया गया है केंद्र सरकार के द्वारा।
जी।
दूसरी तरफ मसला जो कश्मीर की जो घाटी का है, इसमें जो एन सी और कांग्रेस है, खासतौर से कांग्रेस की बात करें तो वो थोड़ी दुविधा में दिखाई देती है, क्योंकि उसे देश की राजनीति और राज्य की राजनीति में यहाँ पर एक कंट्राडिक्शन उनके सामने नजर आता है। तो वहीं एन सी बहुत क्लियर है, एन सी ने कहा है कि इस मुद्दे को लेकर वो रिव्यू करना चाहेंगे जब उनकी सरकार आती है। इसके अलावा अगर मुद्दों की बात करें तो एन सी ने अपने घोषणा पत्र में तमाम ऐसी बातें कही हैं जो जम्मू कश्मीर राज्य की जो पहले की स्थिति थी उसी को रिस्टोर करने की उन्होंने तमाम अपने वायदे चुनावी घोषणा पत्र में किए हैं, जिसमें कि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को लेकर भी उन्होंने कहा है कि हम इसकी पुनर्बहाली को लेकर प्रस्ताव विधानसभा में लाएंगे।
जी
तो इसी तरीके के जो तमाम प्रस्ताव हैं, और यहाँ तक वो कह रहे हैं कि जो पहले उन्नीस सौ छप्पन से पहले की स्थिति थी, उस जो घोषणा जो प्रस्ताव विधानसभा में रखा गया था उसको भी एक बार फिर से रखेंगे।
जी बिल्कुल।
ऐसे में देखना होगा कि कांग्रेस इन सब मुद्दों पर किस तरीके से अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करती है, क्योंकि कांग्रेस इस मसले पर पूरी तरीके से आ, साफ नहीं है, उसे अभी सिर्फ गठबंधन के जरिए सियासत ही नजर आ रही है।
जी ऋषि,
तो ये जो पूरे के पूरे मसले हैं अलग अलग इलाकों के हिसाब से बदल रहे हैं, लेकिन कुछ मुद्दे ऐसे जरूर हैं, चाहे वो जो लोगों से मसाइल से जुड़े हुए हैं, खासतौर से जो डेवलपमेंट के मुद्दे हैं, वो दोनों ही इलाकों में समान है।
जी।
और ऐसे में देखना होगा कि आज बीजेपी जब अपना संकल्प पत्र लाती है तो कौन सी बातें रखती है, क्योंकि एन सी ने दो सौ यूनिट बिजली का भी वायदा अपने घोषणा पत्र में किया है, जो फ्री देने की बात की है। तो बहुत सारे फ्रीबीज यहाँ पर कांग्रेस और एन सी की तरफ से अब तक जनता के सामने रखे जा चुके हैं।
जी
ऐसे में बीजेपी कौन से मुद्दे लेकर आती है? हालांकि धीरज ने जो तमाम मुद्दे बताए जो जम्मू के इलाके के हैं वो बेहद संजीदा है, बेहद महत्वपूर्ण है और इस पर बीजेपी जरूर आ, आ, अपने रुख को स्पष्ट करेगी और जो वायदे करेगी
जी
जी
उनसे मुझे लगता है कि राजनीति का जो रुख है आने वाले दिनों में इस चुनाव में कुछ बदला हुआ जरूर नजर आएगा जब ये संकल्प पत्र सामने आएगा।
जी ऋषि, तो राजनीति का रुख कहीं ना कहीं बदला हुआ नजर आने वाला है आने वाले वक्त में, क्योंकि आज भाजपा का संकल्प पत्र जारी होगा।
जी।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज चुनावी प्रचार को शंखनाद देते हुए नजर आएंगे और साथ ही चुनावी प्रचार को धार देते नजर आएंगे, कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए नजर आएंगे। फिलहाल धीरज आपका और ऋषि आपका इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
और इसी के साथ चलिए अब Naya Savera में आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं हरियाणा विधानसभा चुनावों की। दरअसल भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पहली सूची में सबसे ज्यादा ओ बी सी उम्मीदवारों हैं और साथ ही साथ जाट समाज से भी तेरह नेताओं पर पार्टी ने इस बार दांव लगाया है।
जातीय गणित की बात करें तो इसके साथ ही बीजेपी ने अपने साइलेंट वोटर महिला वोट बैंक पर भी पूरा ध्यान रखा है। हालांकि उम्मीदवारों की पहली लिस्ट से अपना नाम कटने के बाद बीजेपी के कुछ नेता नाराज भी नजर आ रहे हैं।
हरियाणा विधानसभा चुनाव के मद्देनजर प्रदेश में सियासी तैयारियां जोरों पर हैं। चुनावी रण में सभी दल सोच समझकर प्रत्याशियों को उतार रहे हैं। बुधवार को जारी बीजेपी की सड़सठ उम्मीदवारों वाली पहली लिस्ट में जातिगत समीकरण का पूरा ध्यान रखा गया है। बीजेपी ने विभिन्न समाज के छोटे छोटे और वंचित समुदायों को प्रतिनिधित्व देने का प्रयास किया है। बीजेपी की पहली लिस्ट में सत्ताईस नए चेहरों और युवाओं को मौका दिया गया है। बीजेपी ने हरियाणा के प्रत्याशियों की पहली सूची में जातीय समीकरण का पूरा ख्याल रखते हुए सभी वर्गों को साधने की कोशिश दिख रही है। महिलाएं बीजेपी की मजबूत वोट बैंक हैं। इसको ध्यान में रखते हुए पार्टी ने पहली लिस्ट में आठ महिलाओं को टिकट दिया है। वहीं पिछड़े वर्ग के उचित प्रतिनिधित्व का ध्यान रखते हुए चौदह टिकट पिछड़े समाज से आने वाले उम्मीदवारों को दिए हैं, जिसमें गुर्जर, यादव, कश्यप, कुम्हार, कंबोज, राजपूत और सैनी सबको जगह मिली है। दलितों को उचित प्रतिनिधित्व मिले इसका भी विशेष ध्यान रखा गया है। वाल्मीकि, धानुक, बावरिया और बाजीगर के साथ जाटव समाज को भी इस लिस्ट में प्राथमिकता दी गई है। इसके अलावा बनिया, बिश्नोई, ब्राह्मण, जाट, पंजाबी, सिख, राजपूत और जाट सिख को भी पहली सूची में जगह दी गई है।
किसान, गरीब, नारी और युवा, ऐसे सब लोगों के बीच में जाकर के जो सरकार ने काम किए हैं, उन कामों के आधार के ऊपर आज हरियाणा प्रदेश के लोग इस बात को लेकर के कि सरकार ने मजबूती से काम किए हैं, तीसरी बार हरियाणा में सरकार बन रही है।
हालांकि उम्मीदवारों की पहली लिस्ट से अपना नाम कटने के बाद कुछ बीजेपी के नेता नाराज दिख रहे हैं। कुछ ने अपने पदों से इस्तीफा भी दे दिया है। वहीं कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गठबंधन को लेकर पेंच फंसा हुआ है। इसी वजह से कांग्रेस अपने उम्मीदवारों की पूरी सूची भी नहीं जारी कर पा रही है। इसकी बड़ी वजह है आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन। कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व आम आदमी पार्टी के साथ चुनाव लड़ने के लिए तैयार तो है, लेकिन स्थानीय कांग्रेस नेता आम आदमी पार्टी से गठबंधन के पक्ष में नहीं है। सूत्रों की माने तो दोनों पार्टियों के बीच सीट बंटवारे को लेकर बात फाइनल नहीं हो पा रही है। आम आदमी पार्टी राज्य में नब्बे में से दस ग्यारह सीट की मांग कर रही है, जबकि कांग्रेस सिर्फ छह या सात देने को तैयार है। इससे पहले दिल्ली और पंजाब में भी कांग्रेस के भीतर आम आदमी पार्टी से गठजोड़ को लेकर आंतरिक मतभेद थे। दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनावों में पंजाब को छोड़ अन्य राज्यों में सहमति की कोशिश हुई थी और अब हरियाणा में भी गठबंधन को लेकर बयानबाजी चल रही है। दोनों दलों के संभावित गठजोड़ को लेकर बीजेपी हमलावर है।
दोनों पार्टियां भ्रष्टाचारी पार्टियां हैं। कांग्रेस के समय में घोटाले हुए, आम आदमी इस बात को लेकर के सत्ता में आई थी कि मैं कट्टर ईमानदार हूं, परंतु दुर्भाग्य है एक भ्रष्टाचारी दूसरे भ्रष्टाचारी को गले मिलाता है।
फिलहाल जहां कांग्रेस और आप गठबंधन के बीच पेच फंसा है, वहीं बीजेपी पूरी ताकत से चुनाव लड़ने में जोर लगा रही है। कुमार आलोक के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, D D news.
तो ये थी जम्मू कश्मीर और हरियाणा विधानसभा से जुड़ी हुई तमाम खबरें। फिलहाल Naya Savera में वक्त एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पर आपको बताएंगे देश से जुड़ी और तमाम खबरें, साथ ही बात होगी पश्चिम बंगाल को लेकर। तो रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
छोटे किसानों की शक्ति, कोऑपरेटिव की शक्ति और भारतीय नस्ली पशुओं की शक्ति मिलकर एक अलग ही ताकत बनती है।
इस ताकत को बढ़ाने और डेयरी के विकास में जुड़े पशुपालकों, तकनीशियनों व डेयरी सहकारी समितियों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से पशुपालन एवं डेयरी विभाग दे रहा है
राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार,
जिसमें इस बार से पूर्वोत्तर क्षेत्र को भी शामिल किया जा रहा है। आवेदन के लिए awards dot G O V dot in पर जाएं या अपने नजदीकी कॉमन सर्विस सेंटर, पशु चिकित्सालय या पशुपालन और डेयरी विभाग से संपर्क करें। आवेदन पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक।
सुरक्षा की गारंटी हर चीज में जरूरी है, चाहे वो मुश्किल स्टंट हो या अच्छी फसल। इसलिए ले आइए आई I L के ट्रैक्टर ब्रांड का शिनबा, जो देता है सुंडी और थ्रिप से सुरक्षा की गारंटी। बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ Gallant advance T M T rebar, निर्माण का रियल हीरो।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं Naya Savera और अब खबर पश्चिम बंगाल से आ रही है। आरजीकर मेडिकल कॉलेज भ्रष्टाचार मामले में ED का छापा पड़ा है। आपको बता दें कि कई जगहों पर इस समय ED की छापेमारी हो रही है। पश्चिम बंगाल में जहां संदीप घोष और उससे जुड़े करीबियों के ठिकानों पर ED ने करीब करीब छह जगहों पर छापेमारी की है।
बिल्कुल, इसको लेकर ताजा अपडेट भी आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन फिलहाल इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां आरजीकर मेडिकल कॉलेज भ्रष्टाचार मामले में छापे पड़ते हुए नजर आ रहे हैं और आरजीकर भ्रष्टाचार मामले में ED की तरफ से ये बड़ी कार्रवाई इस वक्त पश्चिम बंगाल में, और पश्चिम बंगाल में संदीप घोष और उससे जुड़े हुए करीबियों के ठिकानों पर इस वक्त छापेमारी ये वहां पर की जा रही है। करीब छह जगह है जहां पर ED की तरफ से ये छापेमारी इस वक्त हो रही है। तो इस पर ताजा अपडेट भी लेंगे, हमारे साथ में हमारे सहयोगी आपसे कुछ ही देर में जुड़ेंगे हमारे साथ में, लेकिन फिलहाल एक एक अपडेट आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं इस पूरे मामले को लेकर कि आरजीकर मेडिकल कॉलेज भ्रष्टाचार मामले में इस वक्त ED की तरफ से ये बड़ी कार्रवाई नजर आ रही है।
और आपको इस केस के बारे में बताएं तो आरजीकर मेडिकल कॉलेज में आठ से नौ अगस्त के बीच में जूनियर ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और मर्डर मामले के बाद आरजीकर मेडिकल कॉलेज लगातार सुर्खियों में है। एक तरफ सीबीआई जांच कर रही है पूरे मामले की, जहां डॉक्टर संदीप घोष से लगातार कई घंटों और कई दिनों तक पूछताछ हुई। उसके बाद डॉक्टर संदीप घोष का पॉलीग्राफ टेस्ट भी हुआ। इसके अलावा आरजीकर मेडिकल कॉलेज वित्तीय अनियमितताओं के चलते ED उस पर कार्रवाई कर रही है और अब कई जगहों पर छापेमारी की जा रही है। प्रसन्नजीत जुड़ चुके हैं हमारे साथ Kolkata से। प्रसन्नजीत, आपसे पूछना चाहेंगे ताजा अपडेट। प्रसन्नजीत, डॉक्टर संदीप घोष पर पहले ही कई संगीन आरोप हैं, इसके बाद अब ED की छापेमारी ED एक्शन मोड पे नजर आई है और सुबह से ही कई जगहों पर छापेमारी की जा चुकी है। इसके अलावा कई करीबी है। प्रसन्नजीत, सारी जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाएं।
हाँ देखिए, जैसे मैंने बताया कि छह जगह पे छापेमारी और ED की तरफ से पहले तो सीबीआई ने इस केस का तहकीकात में लगे हुए हैं, लेकिन जब से आरजीकर मेडिकल कॉलेज में संदीप घोष प्रिंसिपल बने थे, मतलब दो हज़ार इक्कीस के बाद से वहां पे जिस तरह से आर्थिक अनियमितता के बारे में भी आरोप और उसके बाद ये आरोप के बारे में जो तहकीकात है वो अदालत की तरफ से अदालत सीबीआई को दिया गया था, लेकिन अब ये ED भी इसमें आने लगे हैं और आ, सिर्फ संदीप घोष नहीं, उनके करीबी जो लोग आरजीकर अस्पताल में जिसे वेंडर कहते हैं, मतलब जिन लोगों ने अलग अलग चीजों को अस्पताल में कई सारे चीजों का जरूरत पड़ता है और उसका जो सप्लायर होते हैं, इस सप्लायर का सप्लायर दो तीन सप्लायर है, उनके जो ऑफिस है, ठिकाने हैं, घर का ठिकाने हैं, सब जगह पे ED का तलाश ये तलाशी अभियान जारी है। और आज सुबह से, क्योंकि देखिए एक तो है कि जो जो बेसिक क्राइम है रेप और मर्डर की, उसका तहकीकात तो सीबीआई की तरफ से जारी है ही, लेकिन साथ ही जो जिस तरह से ये जो रेप और मर्डर मामला है, इसके साथ किसी ना किसी तरह सीबीआई को भी लगने लगा है और अदालत को, को भी लगा है कि जो वहां पे आरजीकर अस्पताल में दो हज़ार इक्कीस से संदीप घोष के नेतृत्व में फाइनेंशियल करप्शन चल रहा था, हो सकता है कि उसके साथ भी ये रेप और मर्डर केस का कोई संबंध है।
जी
हो सकता है कि पीड़िता को पता चल गया था और पीड़िता को चुप कराना जरूरी था। ये सब मामले को एक साथ एक तार में जोड़ने का एक प्रयास सीबी सीबीआई की तरफ से है, इसीलिए ED भी अभी मैदान में है और आज ये सुबह से जो छापेमारी है ये जारी है।
प्रसन्नजीत, जिन छह जगहों की बात की जा रही है और जिन करीबियों की बात की जा रही है, ये पश्चिम बंगाल में कौन सी छह जगह है और जिन करीबियों की बात की जा रही है वो डॉक्टर संदीप घोष से किस तरीके से उनके ताल्लुकात है?
हाँ देखिए, ये जगह है Kolkata के आसपास और हावड़ा जिला में, ये हावड़ा जिला के शहर के आसपास कुछ जगह पे ये छह जगह है जहाँ पे छापेमारी है। और ये ताल्लुकात काफी पुराना है और ये सारे लेन देन का संबंध है। मतलब मैं बताऊं कि ये सबको पता था, लेकिन पता नहीं क्यों सरकार को नहीं पता था और या पुलिस को नहीं पता था कि संदीप घोष के घर पे आरोप ये है, संदीप घोष के घर पे पहले बीस परसेंट पहुंचाया जाता था, उसके बाद ही आ, किसी टेंडर को पास करना या आ, ब, ब, किसी अकाउंट्स डिपार्टमेंट से आ, ब, जो जो टेंडर के बदले या सप्लाई के बदले जो पेमेंट मिलना था वो पेमेंट मिलना, ये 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 सबको पता था, सिर्फ हेल्थ डिपार्टमेंट को पता नहीं था और हो सकता है कि हेल्थ मिनिस्टर को पता नहीं था। तो ये सब लो, लोगों का ताल्लुकात इस तरह से संदीप घोष के बने थे क्योंकि ये बीस परसेंट की संबंध था। और इसमें मुश्किल इस बात की है, जो आरोप है कि मान लीजिए किसी चीज का टेंडर करना है, चाहे वो ई टेंडर हो चाहे वो फिजिकल टेंडर हो, उसमें एक ही एक ही कंपनी का चार चार अलग अलग नामों से टेंडर दिया जाता था, एक ही आदमी का हस्ताक्षर उसमें होता था या हैंडराइटिंग उसमें होता था।
जी
तो इसी तरह से जो मार्केट कंपटीशन,
जी प्रसन्नजीत, जिस टेंडर की आप बात कर रहे हैं, क्या Kolkata हाईकोर्ट में आज उससे जुड़ी सुनवाई भी है?
हाँ, इसके बारे में सुनवाई भी है, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि एक ही संस्था की अलग अलग नाम की जो कंपनी है उससे टेंडर लिया जाता था और उसमें से जो लोअर लोएस्ट टेंडर है, मतलब ये सभी मैनिपुलेटेड है।
जी
तो ये मैनिपुलेशन में ही बीस परसेंट की हिस्सा डॉक्टर संदीप घोष की कैश में दिया जाता था और इसीलिए उनका घर जो, जो जितने सारे ठिकाना है वहां पे भी छापेमारी चल रहा है।
जी
और ये जो जो, जो फर्जी कंपनी है उनका जो मालिक है जो पहले से गिरफ्तार हुआ है, इनके ठिकाने पे ठिकाने पे भी ED का छापेमारी है। तो इस तरह से तार जोड़ने की कोशिश में है सीबीआई और ED.
चलिए फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया प्रसन्नजीत तमाम जानकारी और अपडेट्स हमारे साथ साझा करने के लिए। इस खबर पर हमारी नजर लगातार बनी रहेगी। ED की तरफ से जो ये छापेमारी इस वक्त चल रही है छह जगहों पर पश्चिम बंगाल के अंदर, नजर लगातार बनी रहेगी। लेकिन इसी के साथ वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे ममता सरकार को आखिर क्यों फटकार लगी है। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
सुरक्षा की गारंटी हर चीज में जरूरी है, चाहे वो मुश्किल स्टंट हो या अच्छी फसल। इसलिए ले आइए आई I L के ट्रैक्टर ब्रांड का शिनबा, जो देता है सुंडी और थ्रिप्स से सुरक्षा की गारंटी। बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ Gallant advance T M T rebar, निर्माण का रियल हीरो।
ये डाउट बहुत ही अमेजिंग चीज है, काम आसान कर देती है। अब जिस पे भी डाउट है वो तो ऑटोमेटिकली आउट है, लेकिन मुथूट फाइनेंस से गोल्ड लोन लेते हुए कोई डाउट नहीं है, क्योंकि यहाँ है पूरी ट्रांसपेरेंसी, हंड्रेड परसेंट भरोसा और सुरक्षा। तभी तो मुथूट फाइनेंस है भरोसा इंडिया का, इंडिया का number one most trusted financial services brand. तो गोल्ड लोन लेने के लिए कॉल करें one eight hundred three one three one two one two.
Break के बाद आपका स्वागत है और लगातार हम आपको खबरें दिखा रहे हैं पश्चिम बंगाल से जुड़ी हुई, जहां इससे पहले हमने आपको बताया कि ED डॉक्टर संदीप घोष और उनके करीबियों पर सुबह से ही छापेमारी कर रही है। इसके अलावा आपको बताएं कि राज्यपाल ने ममता बनर्जी सरकार को लगाई है करारी फटकार। क्यों लगाई? क्योंकि पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने विधानसभा द्वारा पारित अपराजिता विधेयक के साथ तकनीकी रिपोर्ट भेजने में विफल रहने पर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की आलोचना की है।
बिल्कुल, दरअसल आपको बता दें कि नियम अनुसार सरकार का ये कर्तव्य है कि विधेयक को मंजूरी देने पर निर्णय लेने से पहले तकनीकी रिपोर्ट को भेजा जाए और ये पहली बार नहीं है कि सरकार ने तकनीकी रिपोर्ट रोकी है और विधेयकों को रोकने के लिए राजभवन को दोषी ठहराया है। राज्यपाल ने सरकार को इस तरह के महत्वपूर्ण मामलों में अपना होमवर्क करने की सीधे तौर पर नसीहत दे दी है। वहीं राज्यपाल ने कहा है कि बंगाल विधेयक आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और अरुणाचल प्रदेश द्वारा पारित समान विधेयकों की नकल है और ये अच्छी तरह जानते हुए कि इनमें से कुछ विधेयक भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति की प्रतीक्षा कर रहे हैं। ममता बनर्जी केवल बंगाल के लोगों को धोखा देने के लिए धरने की धमकी दे रही हैं।
राज्यपाल ने पीड़ित के माता पिता की भावनाओं की अनदेखी करते हुए ऐसे संवेदनशील मुद्दे पर इस तरह की राजनीतिक चालों पर अपनी नाराजगी व्यक्त की है। राज्यपाल ने मुख्यमंत्री को सलाह दी है कि ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। सीवी आनंद बोस ने टिप्पणी की है कि यह आधी सच्चाई पर चलने वाली आधी बुद्धि की सरकार लगती है।
और चलिए Naya Savera में बढ़ते हैं अब आगे, जहां आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जल संचय जन भागीदारी पहल के शुभारंभ कार्यक्रम को संबोधित करते हुए नजर आएंगे।
प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सूरत में आयोजित होने वाले जल संचय जन भागीदारी पहल कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। इस पहल का उद्देश्य सामुदायिक भागीदारी और स्वामित्व पर जोर देते हुए जल संरक्षण करना है और यह समग्र समाज और समग्र सरकार के दृष्टिकोण से संचालित है।
साथ ही आपको बता दें कि इस पहल का लक्ष्य पूरे गुजरात में लगभग चौबीस हजार आठ सौ वर्षा जल संचयन संरचनाओं का निर्माण करना है। इसका उद्देश्य जल संरक्षण को राष्ट्रीय प्राथमिकता बनाने के प्रधानमंत्री के संकल्प को पूरा करना है।
और अब बात कर लेते हैं मौसम से जुड़ी जानकारी पर, जहां देश भर के कई राज्य बारिश का कहर झेल रहे हैं। उत्तराखंड और पूर्वी राजस्थान की बात करें तो यहां भारी बारिश की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग ने आज ऑरेंज अलर्ट जारी किया है।
इसके अलावा उत्तराखंड के देहरादून, चमोली और नैनीताल जिलों में भी तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा, चंपावत और टिहरी जिलों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। साथ ही पूर्वी राजस्थान की अगर बात करें तो पूर्वी राजस्थान के भी कई जिलों में भारी बारिश हो सकती है, जहां राजस्थान के अठारह जिलों के लिए येलो अलर्ट इस वक्त जारी किया गया है।
वहीं बात अगर गुजरात की करें तो गुजरात में बीते दिनों से बारिश हो रही है और भारी बारिश के चलते जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। मौसम विभाग ने वलसाड, नवसारी, सूरत, भावनगर, अमरेली, साबरकंठा, मेहसाणा, बनासकांठा, पाटन और कच्छ में येलो अलर्ट के साथ साथ अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश का अनुमान व्यक्त किया है।
और चलिए इसी के साथ अब Naya Savera में रुख करते हैं अगली खबर का, जहां केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान आंध्र प्रदेश के बाद आज तेलंगाना का दौरा करेंगे। शिवराज सिंह चौहान तेलंगाना के खम्मम गांव का दौरा करते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि खम्मम गांव का क्षेत्र भारी वर्षा के कारण पूरी तरह जलमग्न हो गया है।
बाढ़ की वजह से यहां आम जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हुआ है। साथ ही फसलें खराब होने के कारण किसानों को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा है। केंद्रीय मंत्री आम जनता और किसानों से भी मुलाकात करेंगे, साथ ही अधिकारियों के साथ नुकसान के आकलन के संबंध में बैठक करेंगे।
वहीं गौरतलब है कि गुरुवार को केंद्रीय मंत्री ने आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में बुडामेरू कैचमेंट और शहर में बाढ़ग्रस्त क्षेत्र जक्कमपुडी मिल्क फैक्ट्री, कंद्रिका, अजीत सिंह नगर और अंबापुरम का हवाई सर्वेक्षण भी किया था। साथ ही केंद्रीय मंत्री ने भारी बारिश के कारण क्षतिग्रस्त हुए कृष्णा रिवर पर बने प्रकाशम बैराज डैम और खेतों का भी निरीक्षण किया। इसके साथ ही शिवराज सिंह चौहान ने यहां बाढ़ से प्रभावित आमजन और किसानों से भी मुलाकात की थी। इस दौरान शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि स्थिति को सामान्य बनाने और पीड़ितों को राहत उपलब्ध कराने के लिए केंद्र और राज्य सरकार दिन रात काम कर रही है।
वहीं आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में बारिश और बाढ़ को देखते हुए केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों को निर्देश दिया है कि वे प्रभावित लोगों को सहायता प्रदान करें।
मंत्रालय का कहना है कि बीमा कंपनियों को विशेष शिविर आयोजित करके दावों का निपटारा करना चाहिए। मंत्रालय ने बीमा दावों के निपटान के लिए प्रक्रियाओं को आसान बनाने का भी निर्देश दिया। बीमा कंपनियों से कहा गया है कि वो उन नोडल अधिकारियों के नाम और फोन नंबर विज्ञापित करें जिनसे पॉलिसी धारक संपर्क कर सकता है।
मंत्रालय ने कहा कि केंद्र सरकार इस आपदा से प्रभावित लोगों की मदद करने और यह सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है कि उन्हें जल्द से जल्द सभी आवश्यक सहायता मिले।
और नया सवेरा वक्त एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पर आपको बताएंगे कि आज अखबारों में क्या कुछ अहम सुर्खियां हैं जिन्हें प्रकाशित किया गया है। रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ Gallant advance T M T rebar, निर्माण का रियल हीरो।
एक ऐसा तबका जो रिटायरमेंट के बारे में आज भी बिल्कुल नहीं सोचता वो है औरतें। औरतें कमा के भी वल्नरेबल हैं। सो एन पी एस एक इक्वालिटी ला रहा है, हम सब एक बराबर प्लेटफॉर्म पे हैं।
अपने बेहतर कल को सुनिश्चित करने के लिए।
एन पी एस जरूरी है।
सुरक्षा की गारंटी हर चीज में जरूरी है, चाहे वो मुश्किल स्टंट हो या अच्छी फसल। इसलिए ले आइए आई I L के ट्रैक्टर ब्रांड का शिनबा, जो देता है सुंडी और थ्रिप्स से सुरक्षा की गारंटी।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत। और अब वक्त हो चला है जानने का कि अखबारों की सुर्खियों में आज कौन सी ऐसी मुख्य सुर्खियां हैं जो प्रकाशित की गई हैं।
और अखबारों की सुर्खियां जानने के लिए सीधा रुख करते हैं इस वक्त हमारी सहयोगी संध्या का। संध्या, सुप्रभात। आज जो अखबार आपके समक्ष हैं उनमें कौन कौन सी महत्वपूर्ण खबरें हैं जिन्हें जगह दी गई है?
सुप्रभात कृतिका और भावना। अखबारों की सुर्खियों की शुरुआत कर लेते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सिंगापुर दौरे से जुड़ी हुई खबर के साथ, जिसे आज सभी समाचार पत्रों ने पहले पेज पर प्रकाशित किया है और बताया है कि भारत में कई सिंगापुर बनाना चाहते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। यही हेडलाइन बनाई गई है और इसके साथ खबरों को प्रकाशित किया गया है। बताया है कि सेमीकंडक्टर में मदद समेत चार समझौतों पर जो कल हस्ताक्षर हुए हैं, क्या कुछ इनकी खासियत होगी और साथ ही साथ एक्ट ईस्ट नीति का किस तरह से असर देखने को मिलेगा, वो तमाम तथ्यों के साथ आज इस खबर को प्रकाशित किया गया है। इसके अलावा एक और खबर की बात करते हैं जिसे आज हिंदुस्तान अखबार ने पहले पेज पर प्रकाशित किया है और राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री ने जो कुछ कल सम्मेलन में कहा उसे कोट करते हुए हेडलाइन बनाया है और लिखा है कि सेनाएं युद्ध के लिए तैयार रहें। उन्होंने ये बात इसलिए कही कि भारत एक शांतिप्रिय राष्ट्र है, शांति बनाए रखने के लिए सशस्त्र बलों को युद्ध के लिए तैयार रहने की ज़रूरत है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि सेना भविष्य के युद्धों में देश के सामने आने वाली चुनौतियों के लिए तैयार रहे। आपको बता दें कि कल रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह लखनऊ में आयोजित पहले संयुक्त कमांडर सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहे थे और इस दौरान उन्होंने ये बात कही। एक और खबर की बात करते हैं जो कि प्रदूषण से जुड़ी हुई है, साथ ही साथ खेती से जुड़ी हुई है। भारत में प्रदूषण की वजह से पंद्रह प्रतिशत तक पैदावार कम हो सकती है। ये नवभारत टाइम्स अखबार ने एक रिपोर्ट के माध्यम से इस खबर को प्रकाशित किया है। आप जानते हैं कि जंगल में आग और प्रदूषण की वजह से मनुष्य के स्वास्थ्य को तो नुकसान होता ही होता है, साथ ही साथ खेती को भी नुकसान हो सकता है, इसलिए प्रदूषण कम करना होगा, ये रिपोर्ट ये बताती है। इसके अलावा एक और खबर जो कि हमारी ही जानमाल से जुड़ी हुई है। आपको बता दें कि सीट बेल्ट और हेलमेट की जागरूकता शहरों तक सीमित है। ये एक रिपोर्ट के माध्यम से एक खबर प्रकाशित है। आपको बता दें कि injury prevention and safety promotion पर आयोजित एक वैश्विक सम्मेलन में रिपोर्ट जारी की गई और इसमें बताया गया कि जो शहरी आबादी है वो तो ज़रूर सेफ्टी मानकों का पालन करती है, हेलमेट भी लगाती है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में इसको लेकर के उदासीनता देखी जाती है। आपको बता दें कि केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी लगातार इस बात को कहते हैं कि हेलमेट लगाना होगा, सीट बेल्ट लगाना होगा ताकि आप अपनी जान बचा सकते हैं। एक और खबर की बात करते हैं, राष्ट्रीय सहारा अखबार ने इस खबर को प्रकाशित किया है और आपको बता दें कि आर बी आई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा कि महिलाओं को ज्यादा जॉब दे बैंक। उन्होंने ये बात इसलिए कही कि उनका मानना है कि वित्तीय क्षेत्र में महिलाओं को आर्थिक रोजगार के अवसर देकर महिलाएं संचालित उद्यम और खास योजनाएं लाकर महिला पुरुष के बीच जो असमानता है उसको कम करने की जरूरत है। एक और खबर की बात करते हैं, जनसत्ता अखबार ने इस खबर को लिया है। ये है हाईकोर्ट ने जिस तरह से विकिपीडिया को फटकार लगाई है उससे जुड़ी खबर है और साफ तौर पर हाईकोर्ट ने कहा, दिल्ली हाईकोर्ट ने, कि अगर आपको भारत का कानून पसंद नहीं तो यहाँ काम नहीं करें। ये मामला दरअसल एक न्यूज़ एजेंसी से जुड़ा हुआ है जिसे लेकर के विकिपीडिया ने लिखा था और ये मामला जब कोर्ट में गया तो विकिपीडिया की तरफ से ये कहा गया कि हमारा मुख्यालय भारत में नहीं है। इस पर हाईकोर्ट ने ये बात कही है। चलते चलते एक और खबर की बात कर लेते हैं जिसे हिंदुस्तान अखबार ने अपने तनमन पेज पर प्रकाशित किया है और ये है डिजिटल डिमेंशिया से जुड़ी हुई। डिजिटल पर हम जिस तरह से अपनी निर्भरता बढ़ा रहे हैं, लेकिन ये खबर बताती है कि निर्भरता बढ़ाइए लेकिन अति निर्भरता को रोकिए। साथ ही साथ रोजाना चार घंटे से ज़्यादा समय तक मोबाइल स्क्रीन स्क्रॉल करना डिजिटल डिमेंशिया का खतरा बढ़ा रहा है, आपको शिकार कर रहा है। शोध लगातार संकेत दे रहे हैं कि डिजिटल उपकरणों का अति निर्भरता हमारी संज्ञानात्मक क्षमता को घटा रहा है। तो ये खबर बताती है, ये आर्टिकल बताता है कि आपको डिजिटल पर आत्मनिर्भर निर्भर रहना है, लेकिन अति निर्भर रहने से बचना होगा। विशेषज्ञों की क्या सलाह है, क्या है डिजिटल डिमेंशिया और क्यों इसका दिमाग पर बुरा असर पड़ता है, तमाम बिंदुओं के साथ आज इस कॉलम को में प्रकाशित इस खबर को बताया गया है। तो अलग अलग क्षेत्रों से जुड़ी हुई ये खास और अहम खबरें।
तो संध्या, विभिन्न क्षेत्रों की खास और अहम खबरों को हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
और Naya Savera में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। ब्रेक के उस पार हम आप हम बताएंगे आपको देश से जुड़ी तमाम बड़ी और छोटी खबरें फटाफट अंदाज में, लेकिन रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ Gallant advance T M T rebar, निर्माण का रियल हीरो। सुरक्षा की गारंटी हर चीज में जरूरी है, चाहे वो मुश्किल स्टंट हो या अच्छी फसल। इसलिए ले आइए आई I L के ट्रैक्टर ब्रांड का शिनबा, जो देता है सुंडी और थ्रिप से सुरक्षा की गारंटी।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत और आइए अब देख लेते हैं दुनिया भर की कुछ खास खबरें। अंदाज रहेगा सुपरफास्ट।
इसराइल और हमास के बीच संघर्ष जारी है। हमास द्वारा बंधक बनाए गए लोगों के परिजनों और दूसरे लोगों का इसराइल में प्रदर्शन भी जारी है। हाल ही के प्रदर्शन में प्रदर्शनकारियों ने तेल अवीव में एक सड़क को अवरुद्ध कर दिया।
अमेरिका के उपराष्ट्रपति कमला हैरिस पीटर्सबर्ग पहुंच चुकी हैं। कमला हैरिस दस सितंबर को फिलाडेल्फिया में पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के साथ बहुप्रतीक्षित बहस की तैयारी के लिए अगले पांच दिन पेंसिल्वेनिया राज्य में बिताएंगी। यह कमला हैरिस की पहली और डोनाल्ड ट्रंप के लिए छठी बहस होगी।
मध्य अमेरिकी देश निकारागुआ ने अमेरिकी वार्ता के बाद एक सौ पैंतीस राजनीतिक कैदियों को रिहा कर दिया है। व्हाइट हाउस ने एक बयान जारी कर कहा कि अमेरिका ने मानवीय आधार पर निकारागुआ में एक सौ पैंतीस राजनीतिक कैदियों की रिहाई सुनिश्चित की है।
अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने हैती का दौरा किया है। इस दौरान एंटनी ब्लिंकन ने उम्मीद जताई है कि हैती में अगले साल चुनाव करवाने के लिए जल्द ही एक चुनावी परिषद की स्थापना की जाएगी। ब्लिंकन की यात्रा ऐसे समय में हुई है जब हैती हिंसक गिरोहों के संघर्ष से जूझ रहा है।
जॉर्जिया गोलीबारी की घटना को लेकर अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने दुख व्यक्त किया। पांच सितंबर को हुई इस घटना में दो छात्रों और दो शिक्षकों की जान चली गई और नौ अन्य घायल हो गए।
और अब खबरें कारोबार जगत से।
मुकेश अंबानी की अगुवाई वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज ने बताया कि उसके बोर्ड ने एक एक के अनुपात में बोनस शेयर जारी करने को मंजूरी दे दी है।
भारत जल्द ही प्रमुख उभरते बाजारों के सूचकांक में चीन को पछाड़ सकता है। Multinational investment bank Morgan Stanley ने कहा है कि इससे विदेशी निवेशक भारत में निवेश के लिए ज्यादा आकर्षित होंगे। मॉर्गन स्टैनली का कहना है कि वैश्विक स्तर पर पहले से ही भारतीय बाजार सबसे अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं।
अमेज़न I N C इस साल भारत से पांच बिलियन डॉलर के छोटे उत्पादों का निर्यात करने की योजना बना रहा है, जो दो हज़ार तेईस में करीब तीन बिलियन डॉलर था।
केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने इलेक्ट्रिक वाहन विनिर्माता को सब्सिडी जारी रखने की जरूरत से इनकार करते हुए कहा है कि अब लोग खुद ही ई वी या सी एन जी वाहनों को लेना पसंद कर रहे हैं।
अदानी ग्रुप अगले तीन से चार सालों में रिटेल निवेशकों से तीस हजार से चालीस हजार करोड़ रुपए जुटाने की योजना बना रहा है, ताकि फंड के स्रोतों में विविधता लाई जा सके और रिस्क कम किया जा सके।
भारतीय उद्योग परिसंघ आज से नई दिल्ली में C I I India Mediterranean business conclave का आयोजन कर रहा है। कॉन्क्लेव को विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर संबोधित करेंगे।
मुंबई से ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न तक भारतीय अनार की पहली खेप सफलतापूर्वक पहुंचा दी गई है। इसे एपिडा इंडिया पेविलियन में फाइन फूड ऑस्ट्रेलिया दो हज़ार चौबीस में प्रदर्शित किया गया, जिससे भारतीय अनार की वैश्विक मांग और बढ़ गई।
केंद्रीय उपभोक्ता कार्य, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण तथा नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री प्रहलाद वेंकटेश जोशी ने बिक्री के लिए तैनात मोबाइल वैन को झंडी दिखाकर पैंतीस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से प्याज की खुदरा बिक्री की शुरुआत की।
तमाम कंपनियां त्योहारी सीजन की तैयारी में जुट गई हैं। हायरिंग प्लेटफॉर्म इंडीड ने बताया कि पिछले साल के मुकाबले इस बार मौसमी भर्तियों में बीस फीसदी उछाल आने की संभावना है।
और अब खबरें देख लेते हैं खेल जगत से हमारे खास सेगमेंट स्पोर्ट्स ट्रैक में।
पेरिस में जारी पैरालंपिक गेम्स में खेलों के नौवें दिन भारत के कई खिलाड़ी मेडल के लिए चुनौती पेश करेंगे। महिलाओं की दो सौ मीटर रेस में भारत की सिमरन पहले राउंड में उतरेंगी, तो वहीं पुरुषों की जैवलिन के एफ फाइव फोर वर्ग में दीपेश कुमार मैदान पर नजर आएंगे। फायरिंग के भी हीट्स राउंड होंगे, जिसमें यश कुमार और प्राची यादव एक्शन में नजर आएंगे।
इससे पहले भारत आठवें दिन तक पच्चीस मेडल अपने नाम कर चुका है। भारत के खाते में अब तक पांच गोल्ड, नौ सिल्वर और तेरह ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। खेलों के आठवें दिन कपिल परमार ने पैरा जूडो में भारत को कांस्य पदक दिलाने में सफलता हासिल की। साठ किलोग्राम पुरुषों के जे वन वर्ग में दुनिया के नंबर एक खिलाड़ी कपिल परमार ने ब्राजील के खिलाड़ी को हराकर कांस्य पदक पर अपना कब्जा जमाया। ये पहली बार है जब भारत ने पैरालंपिक के जूडो स्पर्धा में पदक हासिल किया है।
अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारतीय पहलवानों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए एक स्वर्ण और दो कांस्य पदक जीतने में सफलता पाई। ज्योति बेरवाल ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। महिलाओं के छिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग के फाइनल में उन्होंने हंगरी के पहलवान को शिकस्त दी, तो वहीं महिलाओं की उनसठ किलोग्राम वर्ग में कोमल ने और अड़सठ किलोग्राम वर्ग में सृष्टि ने कांस्य पदक अपने नाम किए।
विश्व डेफ निशानेबाजी चैंपियनशिप में भारत के शौर्य सैनी ने स्वर्ण पदक जीतने में सफलता पाई। शौर्य ने पचास मीटर राइफल थ्री पोजीशन में स्वर्ण पदक हासिल किया। वहीं पच्चीस मीटर रैपिड फायर पिस्टल में चेतन ने कांस्य पदक जीता। इस तरह भारत ने अब तक प्रतियोगिता में पांच स्वर्ण, सात रजत और पांच कांस्य पदक जीतकर कुल सत्रह पदक जीतने में कामयाबी हासिल की है।
पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने इतिहास रच दिया है। वो शीर्ष स्तर पर नौ सौ गोल करने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी बन गए हैं। उन्होंने नेशंस लीग में क्रोएशिया के खिलाफ अपना नौ सौवां गोल किया। उनके इस गोल की मदद से पुर्तगाल ने क्रोएशिया को दो एक से हराकर अपने अभियान का जीत के साथ आगाज किया।
दूसरी वरीयता प्राप्त बेलारूस की आर्यना सबालेंका ने यू एस ओपन के महिला एकल के फाइनल में स्थान बना लिया। उन्होंने सेमीफाइनल में अमेरिका के एमा नवारो को छह तीन सात छह से हराने में सफलता पाई।
और खेल जगत की खबरों के बाद में अब बात करेंगे सिने जगत यानी ग्लैमर वर्ल्ड की फटाफट अंदाज में।
निर्माता दिनेश विजान के मैडॉक फिल्म्स बैनर तले बनी फिल्म सेक्टर छत्तीस का ट्रेलर ओ टी टी platform Netflix के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया जा चुका है।
साउथ अभिनेता नानी की अगली फिल्म हिट थ्री है। फिल्म की घोषणा के साथ इसका पहला पोस्टर और टीजर निर्माताओं ने जारी किया है।
करीना कपूर अपनी आगामी फिल्म the Buckingham murders में एक मर्डर मिस्ट्री को सुलझाती हुई नजर आएंगी। इस फिल्म में आपको भरपूर सस्पेंस और थ्रिलर देखने को मिलेगा।
शाहिद कपूर और पूजा हेगड़े अभिनीत फिल्म देवा है। उन्होंने फिल्म देवा की शूटिंग पूरी कर ली है और इसी खुशी में वो टीम और कास्ट के साथ इस गाने पर जमकर थिरकते हुए नजर आए।
अनन्या पांडे की web series call me bae आज अमेज़न प्राइम पर स्ट्रीम होगी। लॉन्ग फॉर्मेट में अनन्या पांडे पहली बार कदम रख रही हैं। अनन्या पांडे इस सीरीज में बेला चौधरी उर्फ बे की भूमिका में नजर आएंगे।
आलिया की इस अपकमिंग फिल्म जिगरा है। फिल्म में वेदांग रैना भी अहम भूमिका में नजर आने वाले हैं। अपने इस अपकमिंग फिल्म में आलिया भट्ट दमदार एक्शन करती नजर आने वाली हैं। धर्मा प्रोडक्शन के बैनर तले बनी इस फिल्म की रिलीज का आलिया के फैंस को बेसब्री से इंतजार।
बढ़ते आगे, फरदीन खान और रितेश देशमुख की फिल्म विस्फोट आज जियो सिनेमा पर रिलीज होगी। ये फिल्म दो परिवारों की जिंदगी को दिखाती है। एक झुग्गी में रहता है तो दूसरा आलीशान फ्लैट में। इनके अलग अलग रास्ते किसी कारण से आपस में जुड़ जाते हैं।
साउथ सुपरस्टार विजय की film the greatest of all time release हो गई है। ये फिल्म लगभग चार हफ्ते बाद ओ टी टी पर भी रिलीज की जाएगी।
और अब बात कर लेते हैं आपकी हमारी सेहत की।
दरअसल आपको बता दें कि देश भर में सातवां राष्ट्रीय पोषण माह मनाया जा रहा है और पोषण माह का उद्देश्य जीवन चक्र में दृष्टिकोण के माध्यम से कुपोषण से व्यापक रूप से निपटान है, जो कि मिशन पोषण टू पॉइंट ओ की आधारशिला है।
और इसी कड़ी में मध्य प्रदेश के कटनी में पोषण अभियान के अंतर्गत पोषण माह का आयोजन किया गया। आइए देखते हैं इस पर जुड़ी हमारी खास रिपोर्ट।
पोषण स्तर में सुधार लाने के उद्देश्य से देश भर की अलग अलग जगहों पर राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया जा रहा है। समेकित बाल विकास सेवा के अंतर्गत पंचायत एवं आंगनबाड़ी स्तर पर एक सितंबर से तीस सितंबर तक पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है। इसी के तहत मध्य प्रदेश के कटनी में सुपोषण दिवस का आयोजन जिले के एक हजार सात सौ तेरह आंगनबाड़ी केंद्रों में किया गया।
पोषण दिवस के रूप में उपस्थित महिलाएं और जन समुदाय को हमारे द्वारा महिलाओं का गर्भावस्था में विशेष देखभाल कैसे करना है, इसके संबंध में समझाइश दी गई है। साथ ही पोषण प्रदर्शनी के रूप में कि क्या क्या महिलाओं को खाने में शामिल करना चाहिए, उसका ध्यान रखें ताकि महिला स्वस्थ रहे और बच्चा भी स्वस्थ रहे। तो सही पोषण देश रोशन, इस थीम पर हम कोशिश करेंगे कि हमारा जिला कुपोषण मुक्त हो।
पोषण अभियान के तहत गर्भवती महिलाओं एवं स्तनपान कराने वाली माताओं, किशोरियों और छह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के पोषण को समग्र रूप से बेहतर बनाने का प्रयास किया जा रहा है।
जिला कार्यक्रम अधिकारी नयन सिंह ने बताया कि व्यक्तिगत और सामुदायिक स्तर पर व्यवहार परिवर्तन से पोषण अभियान के लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद मिलेगी।
ये कार्यक्रम एक माह एक सितंबर से तीस सितंबर तक कटनी जिले में सत्रह सौ तेरह आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से, इसमें हमारे सहयोगी विभाग पी एच ई, स्वास्थ्य विभाग, श्रम विभाग, जो शासन के सभी विभाग हैं उनका भी सहयोग प्राप्त हो रहा है।
वहीं पोषण अभियान के लाभार्थी महिलाओं ने सरकार की इस पहल का स्वागत किया है और बताया है कि कैसे इस अभियान ने उन्हें पोषित आहार और स्वास्थ्य के लिए जागरूक किया है।
यहाँ पर बताया जाता है कि गर्भवती महिलाओं को क्या क्या खाना चाहिए, हरी सब्जियाँ खाना चाहिए, दाल खाना चाहिए, जिससे हमारे बच्चे को पोषण आहार मिल सके और बच्चा स्वस्थ हो।
मुझे आंगनबाड़ी में सुपोषण दिवस में बुलाया गया है और मुझे यहाँ बताया गया है कि क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। हरी सब्जियाँ और फल फ्रूट खिला खाना चाहिए और ताकि हमारा बच्चा स्वस्थ रहे और तंदुरुस्त रहे। हमें यहाँ खीर पूड़ी भी मिलता है और खाना स्वच्छ खिलाते हैं।
राष्ट्रीय पोषण सप्ताह के अंतर्गत चलने वाले कार्यक्रम स्वस्थ खाने की आदतों के प्रति प्रोत्साहित करते हैं और स्वास्थ्य पर पोषण के गहन प्रभाव को उजागर करते हैं। Bureau report, D D news.
और अब बात कर लेते हैं मौसम की।
I am D के अनुसार आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा दिल्ली एन सी आर में भी अगले दो दिनों तक बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में अगले दो दिनों तक बारिश का अलर्ट जारी किया गया। वहीं मौसम विभाग ने राजस्थान के दक्षिणी व दक्षिणी पूर्वी हिस्सों में आगामी कुछ दिनों तक बारिश के आसार जताए हैं। वहीं मध्य प्रदेश में भी बारिश का दौर जारी है। और यह अब जानते हैं देश भर में अलग अलग जगहों पर न्यूनतम और अधिकतम तापमान।
इसी के साथ अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का, लेकिन Naya Savera में अब आपसे मुलाकात होगी सोमवार को। लेकिन जाने से पहले हर बारी की तरह हम आपको छोड़े जा रहे हैं कुछ मनोरम दृश्यों के साथ।
बिल्कुल, ये मनोरम दृश्य है हिमाचल प्रदेश के। दरअसल लुड्डी नृत्य हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले का बेहद ही प्रसिद्ध लोक नृत्य है और ये लुड्डी नृत्य खुशी का जश्न मनाने के लिए किया जाता है। जाते जाते आपको इन दृश्यों के साथ छोड़ जाते हैं, साथ ही आप भी खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इसी के साथ मुझे भावना और हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति।
नमस्कार।
नमस्कार।
Naya Savera.